अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। आपकी जो बर्ड्स हैं वो भी फिट एंड फाइन होंगी। और आज जो वीडियो का टॉपिक है वो है हम नैनीताल का जो ज़ू है उसको विज़िट कराएंगे। हमारी टीम गई थी नैनीताल ज़ू, उसने पूरी जो बर्ड सेक्शन है वो पूरा का पूरा कवर किया है। यहाँ पर मकाओ हो गया, सनकोन्योर हो गए, कॉकटेल्स हो गई, आपकी पीजेंट्स हो गए, आपका इंडियन रिंगनेक हो गए। इसके अलावा और भी बहुत सी बर्ड्स अवेलेबल हैं। और अगर और उनका काफ़ी अच्छा इन्होंने कॉलोनीज़ वगैरह बना रखी है, काफ़ी अच्छा सेटअप लगा रखा है। अगर आप कभी भी नैनीताल ज़ू जाएं तो प्लीज़ नैनीताल ज़ू ज़रूर, नैनीताल जाएं तो नैनीताल ज़ू ज़रूर विज़िट करें अगर आप बर्ड्स लवर हैं। और हो सके तो टाइम से जाइए, क्योंकि शाम जब होती है चार पाँच बज जाते हैं तो उसे ठंड से बचाने के लिए वो उसे कवर करना शुरू कर देते हैं। चलिए अब हम चलते हैं और वीडियो शुरू करते हैं। ये देखिए जो आप बर्ड्स देख रहे थे ये था फीजेंट। इस फीजेंट की बहुत सी वैरायटीज़ हैं यहाँ पे, मैं डिटेल में तो नहीं जाऊँगा, लेकिन ये देखिए हमारा गोल्डन फीजेंट है। और जो ये गोल्डन कलर का दिख रहा है ये मेल फीजेंट है और ये ब्लैक कलर की है, ये मादिन है इसकी, क्योंकि मादिन हमेशा खूबसूरत नहीं होती है, जो मेल होता है वही हमेशा खूबसूरत होता है। इस चीज़ में आपने भी देखा होगा। और जो ये हमारा नैनीताल ज़ू है ये एक हाई एल्टीट्यूड ज़ू है और हमेशा यहाँ पे टेम्परेचर, अगर आप गर्मी में भी आएंगे तो तो पाँच डिग्री से नीचे तो पहुँच ही जाता है यहाँ पे टेम्परेचर। और ठंड में तो यहाँ बर्फ़ गिरती है, वो भी काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में। और जाड़ों में तो यहाँ टेम्परेचर कई बार माइनस में भी चला जाता है। और जिस लोकेशन में ये नैनीताल में लोकेटेड है वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मतलब हमेशा बारिश जैसा मौसम रहता है, हमेशा धुंध जैसी रहती है, बादल हमेशा छाए रहते हैं। ये देखिए मकाओ, मैं तकरीबन बचपन से इसको देखते आ रहा हूँ और करीब बीस साल से मैं करीब अपनी फैमिली के साथ, जब मैं छोटा था बहुत तो अपनी फैमिली के साथ आता था, तब से मैं इस मकाओ को देख रहा हूँ। और इसकी जो लंबाई है टोटल मुझे लगता नहीं तीन फीट से कम की होगी। ये काफ़ी ज़्यादा मैच्योर्ड है, मुझे लगता है कम से कम चालीस पचास साल का तो ये होगा होगा। और ये बात इस चीज़ से पुष्टि भी होती है कि लोग कहते हैं कि मकाओ की एज करीब सत्तर अस्सी नब्बे साल तक होती है, तो अमूमन बिल्कुल होती होगी। ये सामने आप देख रहे हैं करीब मुझे लगता नहीं है कम से कम चालीस पचास साल से कम का होगा ये मकाओ हमारा, क्योंकि बीस पच्चीस साल से तो मैं ही इसको देख रहा हूँ। और तब भी ही काफ़ी ज़्यादा ऐसा नहीं बच्चा था ये, तब तब भी इसी इतने ही बड़े साइज़ का था ये। और ये सिंगल है और इसी के साथ इन्होंने, अब ये नहीं पता कि मेल है या फीमेल है, और इसके साथ कुछ Budgies भी इन्होंने छोड़ रखी है, क्योंकि होता क्या अकेला बर्ड एक केज में रहता है तो वो डिप्रेशन में आ जाता है, तो इन्होंने Budgies छोड़ रखी है, उसकी मटकियाँ टॉप पे लगा रखी है, वो शायद कैमरे में कवर हो नहीं पाई मुझसे। और काफ़ी ज़्यादा अच्छा परचेज वगैरह लगा रखा है इनके लिए, इसके खेलने के लिए, जिससे ये मतलब डिप्रेशन में ना आए। होता क्या है, बर्ड्स अगर अकेला रहने लगता है केज में तो डिप्रेशन में आना लगता है और फिर बीमार पड़ जाता है। ये देखिए Budgies हैं कुछ, इन्होंने आठ दस, मैं लगता है सात आठ पेयर तो हैं Budgies के इसके अंदर इन्होंने। उससे क्या है, ये बर्ड्स दूसरी बर्ड्स, क्योंकि जो Budgies होती है काफ़ी ज़्यादा वो होती है, एक्टिव होती है, और मकाओ के फेर में आएगी नहीं, वो उड़ जाएगी। उसकी मटकी भी इन्होंने लगा रखी है, अगर बाय the way वो एग्रेसिव होता है तो छुप जाती है अपनी मटकी में जाके। और ये देखिए ये पूरी कॉलोनीज़ है हमारे नैनीताल ज़ू में कॉकटेल्स की। Cocktail में क्रीम है इनके पास, मतलब येलो जो अपना येलो हमारा कॉकटेल्स है, ब्लैक है जिसे हम चारकोल भी कहते हैं, चारकोल और इनके करीब में लगता है बारह से पंद्रह पेयर हैं और ये लगता है काफ़ी अच्छी ब्रीड भी कर रहे हैं यहाँ पे और काफ़ी ज़्यादा अच्छे देखने में लग भी रहा है। देखिए आप, पर्चे से इन्होंने काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रखा है, एक साथ एक से बैठते हैं ऐसे डाली पे, लगता है पेड़ पे बैठे हुए हैं। और मटकी वगैरह भी इन्होंने काफ़ी अच्छी लगा रखी है, कुछ मटकियाँ इन्होंने लटका रखी हैं, कुछ मटकियाँ पीछे लकड़ी का स्टैंड सा बना रखा है टेबल जैसा, उस पर इन्होंने रख रखी हैं। और मुझे लगता है अच्छी ब्रीड भी करते होंगे ये, ब्रीड भी मिलती है इनकी, क्योंकि पहले क्वान्टिटीज़ जो यहाँ पे कॉकटेल्स की थी वो कम थी, लेकिन अब बढ़ गई है। और एक इन्होंने सन कॉन्योर भी डाल रखा है इसमें, क्योंकि सन कॉन्योर का वैसे तो इन्होंने अलग एक कॉलोनी सेटअप बना रखा है, लेकिन इसे इनके साथ डालने का एक ही मकसद होगा, हो सकता है कि इसमें ये लड़ाई कर रहा हो, तो इस चक्कर में शायद इन्होंने इसे अलग करके कॉकटेल्स के साथ डाल दिया हो। तो अगर आप मेरा channel Uttaranchal birds first time view कर रहे हैं तो आप प्लीज़ मेरे चैनल उत्तराँचल बर्ड्स को को सब्सक्राइब कर लें और मेरी वीडियो को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, जिससे मेरी आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। ये देखिए, ये है फीमेल पीकॉक। यहाँ पर नॉर्मल जो पीकॉक हमारा होता है वो भी अवेलेबल है, इसके अलावा वाइट पीकॉक भी है। ये देखिए, जो मेल है इसका वो वाइट है और ये फीमेल पीकॉक है। और ये है हमारा टाइगर। वैसे तो मैं टाइगर कवर करना नहीं था, लेकिन इसका बहुत अच्छा शॉट लगा जो मैं भुला नहीं सका, फिर भी मैंने इस अपनी वीडियो में मैंने डाल लिया है अपने टाइगर को। तो ये देखिए, इसकी अभी मैं बताता हूँ कि इसकी क्या सबसे अच्छी बात है। तो ये देखिए इसकी जंप, और ये जो आप बल्ली देख रहे हैं लकड़ी की, और जो उसका जो घर बना है उसमें करीब मुझे लगता है कम से कम पंद्रह से अट्ठारह फीट की डिफरेंस होगा। लेकिन देखिए कितने आसानी से ऐसा लग रहा है ना, आराम से बिल्कुल जंप करके उसे क्रॉस कर लिया। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कितनी हाई जंप मारता है टाइगर। और यहाँ पे एक कॉलोनी और यहाँ का जो सेटअप है वो है हमारे इंडियन रिंग नेक का, और इसमें अच्छे खासे पेयर हैं करीब। और ये मटकीज़ वगैरह भी लगा रखी हैं, क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा होती है तो होता क्या है, जो जो हमारे पैरट्स होते हैं वो केवल खाने पीने के लिए बाहर निकलते हैं और फिर जाके मटकी में बैठ जाते हैं। करीब आप शाम के चार पाँच बजे देखें तो ऐसा लगेगा धुंध सी होने लगती है यहाँ पे। और ये करीब देख ही रहे हैं आप, ये सितंबर का महीना चल रहा है और धूप दिन में तो अच्छी खासी निकलती है, लेकिन जहाँ चार पाँच बजते हैं तो होता ये है कि धुंध सी छाने लगती है पूरे के पूरे नैनीताल ज़ू में, क्योंकि एक High altitude zoo है, क्योंकि पहाड़ों में बहुत ही कम ज़ू होते हैं। तो अगर आप नैनीताल कभी भी घूमने आएँ तो नैनीताल ज़ू ज़रूर आएँ और नैनीताल ज़ू में आप कोशिश करें कि बर्ड सेक्शन सबसे पहले व्यू करें, क्योंकि आप थोड़ा सा लेट होंगे तो होता क्या है, ये इसको कवर करना शुरू कर देते हैं ठंड से बचाने के लिए बर्ड्स को। लेकिन फिर भी अच्छी क्वांटिटी में अवेलेबल हैं यहाँ पे और अच्छी खासी ब्रीड भी मुझे लगता है करते हैं। और सबसे अच्छी बात है ना, हर केज में सैंड सैंड का एक पॉन्ड बना रखा है, क्योंकि अगर पानी रखेंगे उसमें नहाएंगे ये तो ये बीमार पड़ जाएंगे। तो उन्होंने सैंड, एक लकड़ी का चकोर सा उन्होंने बल्ली से बना देते हैं, उसके बीच में सैंड डाल देते हैं, क्योंकि अक्सर बर्ड्स को आदत होती है नहाने की, तो वो सैंड में भी नहाती है, तो उससे उनके कीड़े मकोड़े निकलते हैं। तो उन्होंने सैंड डाल रखी है हर एक कॉलोनीज़ में, जो भी हमारे बर्ड्स की कॉलोनीज़ हैं अलग अलग सेपरेट बना रखी है। और सबसे अच्छी बात है जो उनकी रूफ़ है वो उन्होंने वुडन पैलेट यूज़ कर रखे हैं, उससे भी काफ़ी अच्छा टेम्परेचर मेंटेन होता है। तो ये भी बहुत अच्छी बात है टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो आप प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और कमेंट कर दें। और मैं आप सभी से कहूँगा कि आप एक बार नैनीताल ज़ू ज़रूर विज़िट करें, आपको बहुत मज़ा आएगा। नैनीताल ज़ू जाने के लिए जो हमारी माल रोड है वहाँ से एक शटल सेवा है, वो उसका जो टिकट है, फेयर है, वो करीब सिक्सटी रुपीज़ है टू एंड फ्रो, मतलब आने और जाने का, मतलब एक बार आपको जू छोड़ने का और वहाँ से वापस लाने का रोड तक, वो सिक्सटी रुपीज़ है। और जो ज़ू की एंट्री फ़ीस है वो हंड्रेड रुपीज़ है और कैमरे वगैरह की अलग से एंट्री एंट्री फ़ीस है। तो ये देखिए हमारे सन कॉन्योर हैं, काफ़ी ज़्यादा मैच्योर्ड लग रहे हैं। इसमें से दो पेयर हैं, एक पेयर एक जो सिंगल पेयर, एक सिंगल जो सन कॉन्योर उन्होंने Cocktail के साथ शिफ्ट कर दिया। हो सकता है इनकी आपस में लड़ाई हो रही हो, इसी वजह से शायद उन्होंने वहाँ एक सन कॉन्योर को शिफ्ट कर दिया हो। और काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत हैं और देख के ही लग रहा है काफ़ी ज़्यादा मैच्योर्ड है, मतलब काफ़ी ज़्यादा अडल्ट पेयर है ये, बहुत ही बड़े, मतलब अच्छी खासी उम्र लग रही है इनकी देख के, क्योंकि यहाँ हैवी लग रहे हैं, बच्चे नहीं हैं ये। और ये भी काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रहे हैं देखने में आपको। फीजेंट की तो कई काफ़ी वैरायटीज़ हैं, आप एक नहीं बहुत वैरायटीज़ हैं फीजेंट की, प्लस यहाँ की जो पहाड़ी जंगली मुर्गियाँ होती हैं उसकी भी है। उस सब चीज़ को कवर नहीं कर पाया क्योंकि वो छुप जाते हैं पीछे, तो उतनी अच्छी रिकॉर्डिंग बन नहीं पाई। प्लस के आगे नेटिंग लगी रहती है, नेटिंग से वीडियो रिकॉर्ड करना बहुत ज़्यादा टफ होता है। तो जितना हो सका मैंने कोशिश की है नैनीताल ज़ू को कवर करने की, और उम्मीद करता हूँ अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और मेरे चैनल उत्तराँचल बर्ड को सब्सक्राइब कर दें। और ये है हमारी Lovebirds की कॉलोनी। यहाँ जो Lovebirds का जो कलेक्शन है वो मैक्सिमम फिशर का है, फिशर कैटेगरी का ही है, रिंग रिंग लव बर्ड है। रिंग लव बर्ड लव बर्ड में आपका ब्लू मास्क हो गया, ब्लैक मास्क हो गया और कॉमन फिशर भी है यहाँ पे। और तकरीबन करीब पंद्रह पेयर हैं। आपको कुछ ही चीज़ दिख रही होंगी यहाँ पे, कुछ ही पेयर आपको नीचे दिख रहे होंगे, क्योंकि ठंड रहती है तो ये लोग आते हैं, खाना खाते हैं, फिर जाके मटकी में बैठ जाते हैं। और एक पेयर देखिए बटेर का भी है इन्होंने, मिल लेता है लेटिंग जो वगैरह करते हैं उसको सफाई करने के लिए इन्होंने नीचे एक पेयर बटेर भी डाल रखी है। और उसके लिए भी इन्होंने एक प्लाई का हट टाइप का बना रखा है जिससे वो आराम से बैठे। और नीचे पूरे एरिया में एक इन्होंने सैंड पॉन्ड बना रखा है जिसमें Lovebirds काफ़ी ज़्यादा नहाना पसंद करते हैं, क्योंकि पानी रखेंगे तो नहाएंगे उसमें बीमार पड़ेंगे। ये सैंड पॉन्ड बना रखा है इन्होंने।
और परचेज भी काफ़ी अच्छा बना रखा है। अगर आप भी एक अच्छी बड़ी कॉलोनी बना रहे हैं तो आप इस चीज़ से एक बार नैनीताल ज़ू जाइए, वहाँ पे इनका देखिए, क्योंकि पूरी जो उन्होंने कॉलोनी बना रखी है ये फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने बना रखी है। पूरी ये वन विभाग का डीएफओ बैठता है, डिविजनल फॉरेस्ट ऑफिसर का पूरा ऑफिस है यहाँ पे, जो ये सब चीज़ को मेंटेन करते हैं। और पूरा का पूरा स्टाफ रहता है यहाँ गवर्नमेंट का, वो और पूरा डॉक्टर्स वगैरह, वेटनरी डॉक्टर्स की पूरी टीम रहती है, वो सब चीज़ इसकी चीज़ को मॉनिटर करते हैं और उसी के हिसाब से ये लोग इनके लिए परचेज वगैरह अच्छी खासी सब कुछ हाइट वगैरह के डिसाइड करते हैं किस हिसाब से बनाना है। तो अगर आप भी कॉलोनी बनाना चाहते हैं तो प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप प्लीज़ एक बार यहाँ पर ज़रूर आएँ नैनीताल ज़ू, इसको विज़िट करें, आपको बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलेगी और आप कॉलोनी डिज़ाइन करने में बहुत आप बहुत ही ज़्यादा आपको हेल्प होगी। ये देखिए हमारे Lovebirds कितने ज़्यादा हेल्दी है, मुझे लगता है काफ़ी अच्छी ब्रीड भी करते होंगे कि मटकी वगैरह इन्होंने लगा रखी है, इट मीन्स मतलब ये ब्रीडिंग भी अच्छी करते हैं होंगे यहाँ पे। और उन्होंने खाने के लिए देखिए मिट्टी का बर्तन रख रखा है, रखने में स्टील का बर्तन भी रख लेते हैं, लेकिन ये कुछ ना कुछ पॉइंट ऑफ व्यू होता है। भी मैं आपसे कहता हूँ कि आप भी कोई भी दाना पानी वगैरह दें तो आप इनको मिट्टी के बर्तन में दें, उससे होता क्या है कि सेल्फ एब्जॉर्बिंग पावर होती है उसके अंदर, कोई भी मॉइस्चर वगैरह होता है वो ऑटोमेटिक एब्जॉर्ब हो जाता है उसी मिट्टी के बर्तन में, और ये नेचुरल भी रहता है। तो आप भी कोशिश करें कि आप जो भी दाना पानी अपने Lovebirds को दे रहे हैं तो आप प्लीज़ उसे मिट्टी के बर्तन वगैरह में ही दें, क्योंकि मैंने भी देखा है। और इन्होंने मिट्टी के डोब वगैरह भी रख रख रखे हैं। देखिए ये मिट्टी की डोब होती हैं जो कैल्शियम इसमें काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में होता है। चलिए अब हम चलते हैं और वीडियो को एंड करते हैं और मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। अगर आप भी कोई टॉपिक में वीडियो बनवाना चाहते हैं तो आप प्लीज़ कमेंट करके बताइए। चलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को व्यू करने के लिए। धन्यवाद, शुक्रिया, बाय बाय।